हेलो दोस्तों, Gizmo Times Hindi में आपका स्वागत है। मेरा नाम है चेतन, आप देख रहे हैं Sennheiser Momentum True Wireless 2 का एक क्विक अनबॉक्सिंग और एक quick review. ये earbuds मुझे तीन दिन पहले मिले थे और तब से मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ और अभी तक मैं फ्रैंकली ये कह सकता हूँ कि आज तक के सबसे बेस्ट परफॉर्मिंग ईयरबड्स ये रहेंगे, मगर पच्चीस हज़ार रुपये का प्राइस है इसका। ये ऐसे नहीं है कि ये एक सस्ता ऑप्शन रहेगा तो आप इजीली इसको यूज़ कर सकते हो। इसका प्राइस पच्चीस हज़ार है तो ऑब्वियसली इसके फीचर्स भी अच्छे होने ही चाहिए। तो बात वहाँ पर आएगी यदि आपको पच्चीस हज़ार एक ईयरबड्स के सेट पे यूज़ करना है या नहीं, और अगर आप यूज़ करना चाहते हो तो ये उसके वर्थ है या नहीं। तो थोड़े लोगों को ये भी होता है कि ठीक है मैं एक बार के लिए एक अच्छा ऑप्शन ढूंढ लेता हूँ, क्योंकि वैसे अगर देखो तो एप्पल के एयरपॉड्स प्रो है वो भी ऑलमोस्ट उसी प्राइस तक पहुँच जाते हैं, तो ऐसे नहीं है कि कोई और ऑप्शन है ही नहीं। मगर ये अगर आप एप्पल के एयरपॉड्स प्रो के साथ कंपेयर करोगे तो कैसे रहेंगे और इसमें क्या फीचर्स आपको मिल रहे हैं, तो इसकी हम बात कर लेते हैं इस वीडियो में। पहली बात यह है इसका बॉक्स, और बॉक्स पर ही आपको काफ़ी सारे फीचर्स मेंशन कर दिए गए हैं कि स्मार्ट पॉज रहेगा और customizable touch control, voice assistant access, active noise cancellation जो कि एक सबसे बड़ा फीचर है इसका, battery life and charging case. तो यहाँ पर जो फीचर्स दिए गए हैं उसके अलावा एक फीचर है ट्रांसपेरेंसी मोड वाला, वो एक बहुत बहुत हेल्पफुल फीचर रहेगा लोगों के लिए। और इसमें आ रहा है आई पी एक्स फोर का सर्टिफिकेशन जो इसको स्वेट प्रूफ रखेगा, और उसके साथ साथ double A C and Qualcomm Qualcomm का A P T X support है, codec support, Bluetooth five point one version है इसका, and easily pause music by removing earbuds from ears. तो ये एक ऐसा फीचर नहीं है कि मतलब आपने कभी देखा ना हो, आ, क्योंकि अभी तक रियलमी बड्स एयर जैसे सस्ते ईयरबड्स में भी वो ऑप्शन आ गया है। बट ऑब्वियसली इसका अगर हम देखें तो इसके सेंसर्स ऑब्वियसली इससे बेटर हो सकते हैं, एंड ये कंट्रोल होगा सेनहाइजर के स्मार्ट कंट्रोल ऐप के थ्रू। अब पहले जल्दी जल्दी बॉक्स खोल लेते हैं, और बॉक्स खोलने के बाद पहले वैसे तो ये केस आपको मिलेगा, बट उसके अलावा आपको बॉक्स पैकेजिंग में क्या क्या मिल रहा है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ऐसा रहता है इसका बॉक्स पैकेज, जहाँ पर ये रहेगा, यहाँ पर केस और दो ईयरबड्स यहाँ पर आ जाते हैं। उसके अलावा यहाँ पर ये पूरा एक बुकलेट का सेट दिया गया है, वेलकम किट और सारे इंस्ट्रक्शंस के साथ, और एक USB type C cable दिया गया है चार्जिंग केस को चार्ज करने के लिए, तो टाइप सी केबल बॉक्स के अंदर आ रहा है। और तीन सेट एक्स्ट्रा ईयर टिप्स मिल रहे हैं जिसका, और इसके साइजेस है लार्ज, स्मॉल और एक्स्ट्रा स्मॉल। मीडियम आपको ईयरबड्स के साथ ऑलरेडी लगाए हुए आते हैं। और बाकी बुकलेट्स और भी दिए गए हैं यहाँ पर, ये बैटरी का इन्फॉर्मेशन और वारंटी और सेफ्टी इन्फॉर्मेशन गाइडलाइंस, तो वो सब आपको बॉक्स के अंदर मिल जाता है। अब वापस चलते हैं इसके डिज़ाइन की तरफ। पहली बात ये इसका केस है। अगर आपने सेनहाइजर का मोमेंटम ट्रू वायरलेस पहला वाला ईयरबड्स देखा होता उस तो केस में ज़्यादा फर्क नहीं है, ये एक टेक्सचर नहीं है एक्चुअली, ये रहेगा वो मटेरियल, थ्रेडेड मटेरियल, क्योंकि आ, ये सिर्फ ऊपर कोटिंग की तरह नहीं आ रहा है, ये प्रॉपर प्रोटेक्शन देगा एंड बहुत ही प्रीमियम फील देगा। तो अगर आप इसको पकड़ते हो तो पता चल जाता है कि मतलब एक काफ़ी <laughs> प्रीमियम वाले ईयरबड्स का केस आप होल्ड कर रहे हो। सेनहाइजर का लोगो इसके ऊपर प्रिंट किया गया है एंड नीचे की तरफ थोड़ा सर्टिफिकेशन के इन्फॉर्मेशन मेंशन है। अब इस केस को हम ओपन करते हैं तो यहाँ पर ऊपर सेनहाइजर का लोगो आपको दिखाई देगा एंड उसके साथ साथ ये जो पैनल एरिया है यहाँ पर मैग्नेट तो आता है, मैग्नेट के अलावा यहाँ पर ये एक थोड़ा सा स्पॉन्जी एरिया है, सो that जब भी आप केस को क्लोज कर रहे हो मैग्नेट की वजह से जल्दी से क्लोज होता है, तो यहाँ पर कोई डैमेज ना हो इसके लिए वहाँ पर एक अच्छे से पैनलिंग दी गई है स्पॉन्ज के साथ। और यहाँ पर ये चार्जिंग एरिया है जो ईयरबड्स को चार्ज करेगा। केस को साइड में रखते हैं। अब चलते हैं सबसे मेन चीज़ के पास जो है ये ईयरबड्स। तो ईयरबड्स में अगर आप ऊपर की तरफ मतलब अंदर की तरफ देखो तो ये सेंसर रहेगा वेयर डिटेक्शन सेंसर, जिससे पता चलेगा कि आप इसको पहन रहे हो या निकाला है अपने कान से, तो सो म्यूज़िक पॉज कर सकें। और ये है चार्जिंग के पिन्स और पॉइंट्स और ईयर टिप्स जो मीडियम साइज़ के ईयर टिप्स लगाए हुए आते हैं। लेफ्ट एंड राइट इंडिकेटर्स है यहाँ पर और एलईडी इंडिकेटर्स भी यहाँ पर आपको दिख रहे हैं जो पेयरिंग के लिए रेडी है। और ये है वो बाहर का माइक जो एक्सटर्नल नॉइस को अंदर लेगा और नॉइस कैंसिलेशन में हेल्प करेगा। और ये है टच सेंसर एरिया। तो ये एरिया है जो टच का पूरा रिस्पांस देगा और कम्प्लीटली कस्टमाइजेबल टच ऑप्शंस है ये। तो वैसे अगर आप फिर से अगर हम कंपेयर करते हैं तो बजट ऑप्शन में भी Realme Buds Air, Buds Air Neo और इवन रियलमी का जो रियलमी के बड्स एयर और बड्स एयर नियो में भी आपको टच कस्टमाइजेबल ऑप्शंस होते थे, तो वो चीज़ यहाँ पर भी है। मगर ऑब्वियसली क्योंकि सेनहाइजर ने इस पर इतना काम किया है तो ऑब्वियसली वो थोड़ा सा बेटर रहेगा। एंड अब इनके मेन फीचर्स की बात कर लें, ये आते हैं सेवन एम एम ड्राइवर्स के साथ जो कि बीस्पोक ड्राइवर्स है, डायनेमिक ड्राइवर्स, और बिल्ट इन इक्वलाइजर आपको मिल रहा है इसके ऐप के अंदर। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करें, मैं आपको ऐप के अंदर ही ले चलता हूँ, आपको दिखाता हूँ कि ऐप में आपको फीचर्स क्या क्या मिल रहे हैं यहाँ पर। और इसके अलावा वॉइस डिटेक्शन का भी, मतलब वॉइस असिस्टेंट का भी यहाँ पर सपोर्ट मिल रहा है आपको। वॉइस असिस्टेंट का मतलब गूगल असिस्टेंट और सीरी, जो भी आप फ़ोन यूज़ कर रहे हो उसके हिसाब से एंड्रॉयड होगा तो गूगल असिस्टेंट ओपन होगा, या अगर एप्पल यूज़ कर रहे हो तो सीरी ओपन हो जाएगा। एंड उसके अलावा ट्रांसपेरेंट हियरिंग, ट्रांसपेरेंट हियरिंग का मतलब क्या है? तो अगर आप इसको एएनसी में चला रहे हो, मतलब एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन में चला चला रहे हो, तो इसका नॉइस कैंसिलेशन एक्चुअली काफ़ी अच्छा है। ऐसे आपको लगेगा ही नहीं कि बैकग्राउंड नॉइस है। मैं मैंने इसको एक्चुअल ट्रैफिक के आ, मतलब मैं जब ट्रैफिक में गया था वाइल ड्राइविंग इसको यूज़ कर रहा था यही देखने के लिए कि बाहर का नॉइज़ आ रहा है या नहीं, बहुत अच्छे से कैंसिलेशन हो रहा था। मगर थोड़े लोगों को ये भी होता है कि कभी कभी जब म्यूज़िक चल रही हो मुझे बाहर का भी नॉइज़ कम ज़्यादा नहीं होना चाहिए, मतलब थोड़ा सा तो मुझे बाहर का नॉइज़ भी आना चाहिए, नेचुरल वॉइस, और अगर आसपास कोई आपसे बात करने की कोशिश कर रहा है वो भी आपको सुनाई देना चाहिए। तो वहाँ पर एक ट्रांसपेरेंट हियरिंग मोड वो आ जाता है और वो यहाँ पर आपको एज अ फीचर मिल रहा है। तो यहाँ पर ये रहा स्मार्ट कंट्रोल जो यहाँ पर एप्लीकेशन है सेनहाइजर की तरफ से, तो वो मैं यहाँ पर एनेबल करता हूँ और परमिशंस भी दे देता हूँ। स्विच ऑन ब्लूटूथ, तो वो स्विच ऑन कर देगा ब्लूटूथ को भी। एंड अब अगर, अगर हम ऐप के अंदर जाके अब देखते हैं कि क्या यहाँ पर आपको मिल रहा है, तो कनेक्टिंग मोमेंटम TW2 पहली बात यहाँ पर दिखाएगा क्योंकि वो कनेक्ट करने की कोशिश कर रहा है। एंड अब ये रहे सारे फीचर्स इसके। बैटरी लाइफ 100% ईयरबड्स की वो आपको दिखा देगा।
ट्रांसपेरेंट हियरिंग, ये है वो ऑप्शन जहां पर आप एक्चुअली बाहर के सराउंडिंग्स की आवाज़ भी सुन सकते हैं। Stay connected to your surroundings without even removing the earbuds from your ear and keep music playing. तो वो भी म्यूजिक आप रोक सकते हैं अगर चाहे तो, या म्यूजिक चलाते चलाते बाहर का आप साउंड थोड़ा सा सुनना चाहते हो तो वो कर सकते हैं। इक्वलाइज़र, ये सबसे बड़ी बात है। अब मैं इसके इक्वलाइज़र के साथ साथ परफॉर्मेंस की बात कर लूँ, क्योंकि मैंने अभी तक जो भी म्यूज़िक सुना है वो अलग अलग जॉनर में सुना है। एक जो था पॉप म्यूज़िक, उसके अलावा मैं हैवी बेस मतलब मेटल म्यूज़िक ज़्यादा सुनता हूँ। जैसे for example songs like Believer Imagine Dragon से, उसमें बीट्स जो होते हैं I like those kind of sounds. तो वहाँ पर मैंने इसको न्यूट्रल रखा क्योंकि मुझे पता था कि इसके बेस बूस्ट ड्राइवर्स जो है वो काफ़ी ऑलरेडी अच्छे से बेस पंची बेस देंगे। मगर अगर आपको चाहो तो यहाँ पर आप बेस बढ़ा सकते हो, या अगर चाहो तो थोड़ा सा यहाँ ट्रेबल बढ़ा दो और बेस को कम कर दो, तो वो आप इक्वलाइज़र में सेट कर सकते हैं। एंड सबसे बड़ी बात है कि आप प्रीसेट्स ऐड करके इसको सेव कर सकते हो कि नेक्स्ट टाइम अगर मुझे इस टाइप का म्यूज़िक सुनना है तो मैं इसको ये वाले प्रीसेट्स पर सेट करके चला दूँ। तो ये एक बहुत अच्छी बात है कि इक्वलाइज़र आप यहाँ पर सेट कर सकते हो। ये काफ़ी कम ईयरबड्स में मिलता है, बट ऑब्वियसली यहाँ पर प्राइस भी इतना आप पे कर रहे हो तो ऑब्वियसली ऐसे फीचर्स आप एक्सपेक्ट भी करते हो कि हाँ होने चाहिए मेरे ईयरबड्स में। स्मार्ट पॉज जो डिटेक्शन सेंसर के साथ काम करता है वो एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन आप यहाँ से इनेबल कर सकते हो, मगर आप चाहो तो ईयरबड्स से भी कर सकते हो क्योंकि वो कस्टमाइजेशन ऑप्शन सारे यहाँ पर आपको मिल रहे हैं। तो लेफ्ट एंड राइट अलग अलग ईयरबड्स के अलग अलग ऑप्शन जो है तो आप वो सेट कर सकते हो। अगर चाहो तो आप एडिट पर आओ और एडिट पर आके आपको जो चाहे, अगर आपको प्ले एंड पॉज में कुछ और लगाना हो, मतलब एक टैब पर कुछ और लगाना हो तो वो लगा सकते हो। काफ़ी अच्छे अच्छे ऑप्शन है, वॉइस असिस्टेंट है और ट्रांसपेरेंट हियरिंग का ऑप्शन, एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन का ऑप्शन एंड नो फंक्शन। अगर आप चाहो कि सिंगल टैप पे मिस्टेक मैं मतलब गलती से भी सिंगल टैप हो गया था तो कोई फंक्शन ना हो तो नो फंक्शन भी सेट कर सकते हो आप। और अगर तो आप ऐसे यूज़र हो जिसको मतलब टच कंट्रोल ज़्यादा चाहिए ही नहीं, आपको लगेगा कि आ, मुझे अगर कुछ चाहिए तो मैं ऑब्वियसली फ़ोन में आके वो चेंज कर दूँ, तो आप डिसेबल कर सकते हो टच कंट्रोल को कम्प्लीटली। तो ये थे इसके ऐप के फीचर्स एंड बैटरी लाइफ। इसकी बैटरी लाइफ कंपनी ने तो क्लेम की है कि सात घंटे का सिर्फ ये ईयरबड ही बैटरी लाइफ दे देगा आपको, वो भी aptX के हियरिंग में, मतलब aptX is the highest quality codec जो सपोर्ट करता है ये। और उस क्वालिटी में भी अगर आपको एक सात घंटे का ये बैटरी लाइफ दे रहा है और उसके अलावा 21 घंटे की बैटरी लाइफ आपको सिर्फ केस से मिल रही है, तो total hearing is about 28 hours, 28 hours of total music listening आपको इस मोमेंटम ट्रू वायरलेस 2 में मिल रही है। मगर मेरे यूसेज में मुझे मतलब मैंने कंटिन्यूसली तो सात घंटे इसको चलाया नहीं, बट जब भी मैं यूज़ करता था टोटल अभी तक मैंने एटलीस्ट 20 टू 22 घंटे तक का यूसेज इसका किया है, कंटिन्यूस यूसेज, थोड़े कॉल्स में और थोड़े म्यूज़िक लिसनिंग में। अभी तक इसको चार्ज करने की ज़रूरत नहीं पड़ी मुझे, केस को भी चार्ज करने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। ये तो ऑब्वियसली जब भी आप इसको केस में रखते हो ईयरबड्स को तो वो चार्ज होते रहेंगे और वापस हंड्रेड पे पहुंच जाएंगे, मगर केस को अभी तक चार्ज नहीं करना पड़ा है। तो कंपनी ने तो अट्ठाईस घंटे का क्लेम कर दिया है, बट यहाँ पर 20 से 22 घंटे मैंने यूज़ किया, अभी तक तो चार्जिंग की ज़रूरत नहीं पड़ी, तो ऑब्वियसली उससे ज़्यादा भी बैटरी लाइफ होगी। तो जितना कंपनी ने क्लेम किया होगा उतना तो आपको शायद मिल ही जाएगा यहाँ पर। और इसका वज़न छः ग्राम का वज़न है एक एक ईयरबड का, and that is because battery भी बड़ी है इसकी और सेंसर्स भी लगे हुए हैं। यूजुअली सारे ईयरबड्स आते हैं चार से पाँच ग्राम के वेट के साथ, ये है छः ग्राम, तो थोड़ा ज़्यादा रहेगा बाकी ईयरबड से, मगर आपको जो फीचर्स मिल रहे हैं ऑब्वियसली उसके लिए मतलब थोड़ा सा वो कॉम्प्रोमाइज़ वेट का होगा ही। और ईयरबड्स का वेट छः ग्राम और ये है फिफ्टी एट ग्राम्स का वेट, तो टोटल पैकेज ये सेवेंटी ग्राम्स का रहेगा। एंड जैसे मैंने कहा था, अभी तक ऑडियो क्वालिटी में आज तक मैंने जो भी ईयरबड्स टेस्ट किए हैं, सेनहाइजर का हमने मोमेंटम ट्रू वायरलेस जो फर्स्ट जनरेशन था वो भी टेस्ट किया था, उससे भी ये एक्चुअली बेटर है in every kind of music. तो बहुत ही बैलेंस्ड आउटपुट देता है। और जब वॉल्यूम आउटपुट की बात करें तो वॉल्यूम का भी आउटपुट काफ़ी काफ़ी ज़्यादा है। उसके दो रीज़न ये भी रहेंगे, एक रहेगा कि मतलब ड्राइवर्स अच्छे हैं और आपको उसका क्वालिटी में तो कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। उसके साथ साथ क्योंकि ये इन ईयर ऑप्शन है और इसका जो डिज़ाइन है ये अच्छे से आके आपके ईयर्स में फिट होता है। फिट होने के बाद क्या होता है, एक सील क्रिएट हो जाता है, वहाँ पर नॉइज़ आइसोलेशन ऑलरेडी हो जाती है। तो जब भी नॉइज़ आइसोलेशन बेटर होती है उतना आपको जो कैंसलेशन होता है नॉइज़ का बाहर का वो बेटर होता है, और उसकी वजह से जो इसका ऑडियो है वो और क्लियर हो जाता है और ज़्यादा बेस लगता है आपको कि हाँ इसमें ज़्यादा बेस है म्यूज़िक में। तो ये था Sennheiser Momentum True Wireless 2 earbuds का रिव्यू। फाइनल थॉट्स मेरे ये रहेंगे कि अगर आप एक फुल फाइनल ऑप्शन चाहते हैं कि मुझे कोई भी प्राइस रेंज हो, एक ऐसा ईयरबड सेट चाहिए जो मैं चला सकूं हर बार के लिए विदाउट एनी इश्यूज, देन ये एक ऐसा ऑप्शन आप कंसिडर कर सकते हैं। मगर ये क्वेश्चन हर बार रहेगा कि पच्चीस हज़ार रुपये क्यों मुझे देने चाहिए एक ईयरबड्स के लिए। तो आप अगर वो बजट सेट करके आपको लग रहा है कि ठीक है I can spend that much, then there is no other better option, ये ही सबसे बेस्ट ऑप्शन मैं कह सकता हूँ अभी के लिए है। मगर it depends on your budget, आपके पास इतना बजट होगा या नहीं। तो ये था एक full review Sennheiser Momentum True Wireless 2 का, इसके अनबॉक्सिंग के साथ। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए Gizmo Times Hindi को। देखने के लिए धन्यवाद, मिलते हैं आपको अगली वीडियो में।